Hello friends, welcome back to Sandhya flavour junction. तो आज एक बार फिर से मैं आपके लिए एक बहुत ही सिंपल साधारण सी रेसिपी लेकर के आई हूँ, जो जैसे कि आप देख ही सकते हैं कि मैंने बनाई है ये आलू और हरी प्याज की सब्ज़ी, जिसको हम स्प्रिंग अनियंस भी बोलते हैं। ये इस सीज़न में बहुत ही ज़्यादा ये मार्केट में मिलती है और बहुत ही अच्छी लगती है खाने में। तो मैंने सोचा कि इस रेसिपी को मैं आपके साथ में शेयर करती हूँ। और जिस तरह से मेरी कोशिश रहती है सिंपल इजी रेसिपीज़ लेकर आने के लिए, तो उन्हीं में से ये एक है, क्योंकि ये बहुत ही जल्दी से बन करके तैयार हो जाती है। तो चलिए हम इसको बनाना स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। तो इसके लिए मैंने ले लिए हैं ये, जैसे कि आप देख सकते हैं spring onion मैंने ले लिए हैं और मैंने इनको बहुत ही अच्छी तरह से पानी से धो लिया है, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा डस्ट होती है। अब हमें करना यह है कि इसका वाइट पार्ट हम काट के अलग कर लेंगे और जो इसका ये ग्रीन पार्ट है ये हम बारीक बारीक इस तरह से काट लेंगे। तो ये पार्ट्स मैंने अलग अलग क्यों काट के डिवाइड कर रही हूँ ये मैं आपको आगे वीडियो में बताऊँगी। तो इस तरह से मैं इसका ग्रीन पार्ट काट लूँगी और ग्रीन पार्ट मैं काट चुकी हूँ। तो मैं अब इसके साथ में ये जो वाइट अनियन जो मेरी है इसको भी मैं काट लूँगी और ये पीछे का पार्ट हम निकाल करके इस तरह से फेंक देंगे और इसको मैं बारीक बारीक काट लूँगी, जिस तरह से हम सब्जी में काटते हैं प्याज को, इस तरह से हम इसको बारीक बारीक काट लेंगे। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि हम इसको दो पार्ट्स में डिवाइड करके काटेंगे। वाइट पोर्शन हम इसका अलग से काटेंगे और ग्रीन पोर्शन हम इसका अलग से काटेंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि वाइट अनियन मैंने काट के अलग कर लिए, अब इसको मैं अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है। तो ये ग्रीन पार्ट मैंने अलग रखा है और वाइट पार्ट मैंने इसका अलग रखा है। तो चलिए अब हम रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि हम इसको किस तरह से यूज़ करेंगे आगे रेसिपी में। तो बने रहिए मेरे साथ में और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं बनाना। तो मैंने गैस पे बर्तन को चढ़ा लिया है और इसके अंदर मैंने डाला है मस्टर्ड ऑयल, जैसे कि आप देख सकते हैं, क्योंकि कोई भी सब्ज़ी जब हम बनाते हैं तो वो सरसों के तेल में बहुत ही टेस्टी बनती है। और इसी के साथ में मैंने डाल दिया है ये एक चम्मच ज़ीरा और इसके अंदर मैंने डाला है सात से आठ लहसुन की कलियाँ। तो बारीक बारीक लहसुन इसमें बहुत टेस्टी लगता है खाने में। और इसी के साथ में मैंने डाल दी है इसमें ये सूखी लाल मिर्च, दो से तीन मैंने लाल मिर्च डाली है। बस अब जिस तरह से हमारा ज़ीरा जो है अच्छा सा कलर ले चुका था, इसी के साथ में मैंने डाल दिया है इसके अंदर ये बारीक बारीक कटे हुए आलू। और आलू को इस तरह से हम चलाने के बाद थोड़ा सा सॉफ्ट होने के लिए और ताकि अच्छे से क्रिस्पी हमारे आलू हो जाएं, इनको चला करके हम छोड़ देंगे।
इससे जो है हमारे आलू अच्छे से क्रिस्पी भी हो जाएँगे और अच्छी तरह से पक भी जाएँगे। तो बस मैं ढक्कन लगा के छोड़ देती हूँ। अब इसको दो मिनट बाद हम चेक करेंगे। तो दो मिनट इसको पकते हुए हो चुके हैं। अब हम देख लेते हैं, आलू अपनी चेक कर लेते हैं कि अच्छी तरह से हमारे आलू सॉफ्ट हुए, होना स्टार्ट हुए हैं कि नहीं। और आलू अच्छे से पकने स्टार्ट हुए हैं कि नहीं तो आलू को हम हल्का सा चला लेते हैं। तो ये हल्के सॉफ्ट होना स्टार्ट हो चुके हैं और हल्के फ्राई होना भी स्टार्ट हो चुके हैं। इस टाइम पर हम डाल देंगे वाइट पार्ट जो हमने अनियन का अलग से रखा हुआ था। तो बस हमने इनको अलग अलग पार्ट्स में इसलिए डिवाइड करा था क्योंकि वाइट पार्ट जो इसका होता है अनियन का, वो जल्दी से पक नहीं पाता। तो हमने इसको इसलिए पहले डाला है और ग्रीन पार्ट हम बाद में इसलिए डालेंगे क्योंकि वो बहुत सॉफ्ट होता है और वो जल्दी से पक जाता है। तो बस इसको दो मिनट के लिए और हम चढ़ा के छोड़ देंगे।
तो बस मैंने गैस को धीमा करके इन आलूओं को चढ़ा दिया था। अब जैसे कि आप देख सकते हैं, दो मिनट के बाद जब मैंने ढक्कन हटाया है तो आलू एकदम अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुके हैं। और इसी टाइम पर हम इसके अंदर डाल देते हैं नमक, क्योंकि नमक डाल देने से क्या होगा कि हमारी सब्ज़ी जल्दी जल्दी कुक होगी और जो नमक है वह आलू के अंदर तक पहुँच जाएगा। और जो ये अनियन हमारे को दिख रही है, ये भी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाएगी। तो बस इसको अच्छी तरह से हम चला देते हैं और एक दो मिनट के लिए ढक्कन लगा करके हम इसको और छोड़ देंगे ताकि ये आलू जो है हमारे अच्छी तरह से पक जाएं, क्योंकि आलू हमारे को एकदम सॉफ्ट करने हैं। तो बस मैं ये ढक्कन लगा करके छोड़ देती हूँ। तो काफ़ी देर इसको पकते हुए हो चुकी है। अब हम चेक कर लेते हैं आलू को। तो आप देख सकते हैं कि आलू अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं और आलू बहुत अच्छी तरह से पक गए हैं। अब इस टाइम पर हम इसके अंदर डाल देंगे ये एक बड़ा टमाटर जो मैंने काट के रखा हुआ था। आप चाहें तो टमाटर स्किप कर सकते हैं, बट मुझे इसका टेस्ट जो है इस सब्ज़ी के अंदर बहुत अच्छा लगता है तो मैंने डाला है। और इसी के साथ में मैंने डाल दिया है ये एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और वन थर्ड स्पून मैंने इसमें हल्दी डाली है, क्योंकि बस इसका कलर लाने के लिए। और एक चम्मच मैंने इसके अंदर धनिया पाउडर डाला है। हम मसाले बहुत कम डालेंगे इसके अंदर क्योंकि ऑलरेडी इस सब्ज़ी का टेस्ट वैसे ही बहुत अच्छा आता है। तो बस अब इसको अच्छी तरह से हम चला लेंगे ताकि टमाटर जो है हमारा थोड़ा सा पानी छोड़ दें और अच्छी तरह से ये आलू और टमाटर अच्छे से मिक्स हो जाएं और सारा मसाला जो है इसका इसके अंदर आलू के अंदर चला जाए और एक अच्छा सा फ्लेवर ये सब जो मसाले हैं और सब्ज़ी जो है छोड़ दें। तो बस इसको थोड़ी देर के लिए ढक्कन लगा के छोड़ देते हैं।
तो आप देख सकते हैं कि कितनी अच्छी तरह से हमारे जो आलू हैं और टमाटर और प्याज की जो सब्ज़ी हमने बनाई है वो बहुत अच्छी तरह से भुन चुकी है और काफ़ी अच्छी तरह से ये तैयार हो चुकी है। तो आप चाहें तो इसको इस तरह से भी आप खा सकते हैं।
लेकिन मैंने जो इसका ग्रीन पार्ट अलग किया था वो मैं अब इस टाइम पर डाल दूँगी, क्योंकि आपने देखा होगा जब भी हम चाउमीन बनाते हैं या चिली पटेटोज़ बनाते हैं तो हम इसको, इस ग्रीन पार्ट को यूज़ करते हैं, क्योंकि ये बहुत जल्दी से पक करके तैयार हो जाता है। और हमने इसको पहले इसलिए नहीं डाला क्योंकि अगर हम इसको पहले डाल देते तो सब्ज़ी में एक मॉइस्चर सा रहता है और मेरे को ये सब्ज़ी एकदम सूखी और क्रिस्पी बनानी थी। तो आप देख सकते हैं दो से तीन मिनट ये पकाने के बाद बिना ढक्कन लगाए मैंने इसको पकाया है और एकदम सॉफ्ट हो चुका है। और इस टाइम पर हमने इसको ढक्कन को नहीं लगाना, इस बात का हम ध्यान रखेंगे। बस को एक से दो मिनट के लिए हम पकाएंगे ग्रीन पार्ट को डालने के बाद। तो बस अब ये रेडी हो चुकी है, अब हम इसको सर्व करते हैं। तो बनकर तैयार हो चुकी है हमारी गर्मा गर्म सी आलू और हरी प्याज की सब्ज़ी। जैसे कि आप देख सकते हैं कि कितनी अच्छी इसकी रंगत आई है। तो जिस तरह से इसकी रंगत अच्छी है वैसे ही ये टेस्टी खाने में भी है। आप इसको पूड़ी के साथ में, पराठे के साथ में, किसी भी तरह से आप इसको खा सकते हैं। आप इसको ब्रेकफास्ट में, लंच में, डिनर में, जब मर्ज़ी इसको आप बना सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं। ये सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बनती है और बहुत ही कम मसालों से मिलकर के बनती है। तो मैं अब चलती हूँ आपके लिए और नई बेहतरीन रेसिपीज़ लेकर आने के लिए। लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा और मेरी वीडियो को लास्ट तक ज़रूर वॉच करिएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं और ये रेसिपी आपको ख़ास तौर से कैसी लगी। तो मैं चलती हूँ आपके लिए और नई बेहतरीन और जल्दी से बन जाने वाली रेसिपीज़ लेकर आने के लिए। तो आप देखते रहिए मेरे चैनल पे मेरी वीडियोस को। Okay, bye bye, thanks for watching.